Hello everyone, good morning all of you and welcome to Education Rise. आज हम देखो समझेंगे हिंदी साहित्य का अपना कक्षा 12 का जो ब्लूप्रिंट है इसे समझेंगे, ब्लूप्रिन्ट 2024। ये जो हिंदी साहित्य का जो बच्चों ब्लूप्रिंट होता है ये बाकी जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है उससे भिन्न होता है, उससे अलग होता है। बाकी सब्जेक्ट में क्या होता है, चैप्टर वाइज सारा डिवाइडेशन होता है, और यहाँ पर चैप्टर वाइज नहीं बल्कि यहाँ पे जो इसके जो ग्रुप्स हैं मैं आपको बताऊंगा उसके हिसाब से कंप्लीटली आपको समझना पड़ेगा। तो इसे हम बिल्कुल इजी तरीके से मैं समझाऊंगा। अगर आपने ब्लूप्रिंट समझ लिया ना तो आप समझो कि आपने आधी लड़ाई तो पार कर ली, क्योंकि जब हम तैयारी करने बैठते हैं आपने देखा होगा कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं लेकिन फिर भी वो नंबर नहीं ला पाते, पेपर उनका बिगड़ जाता है, और कुछ बच्चे कम पढ़ करके भी अच्छे नंबर ले आते हैं। तो उनकी टेक्निक होती है, उनकी तैयारी करने का उनका एक, एक सिस्टम अलग होता है, तो उस हिसाब से तैयारी करते हैं। तो आप इस ब्लूप्रिंट को पूरा दिमाग में बिठा दीजिए और जैसा ब्लूप्रिंट में बताया गया उसके अकॉर्डिंग तैयारी करिए, तो निश्चित रूप से आप कम पढ़ करके भी ज्यादा नंबर लाएंगे। तो समझते हैं इस ब्लूप्रिंट को, और इस ब्लूप्रिंट को समझने के लिए सबसे पहले हम देखेंगे प्रश्नों की क्या स्थिति रहेगी, मतलब कौन-कौन से प्रश्न पूछे, कितने कितने प्रश्न पूछे जाएंगे। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे, अगर हम प्रश्नों की संख्या को अगर हम देखें तो प्रश्नों की संख्या में जो आपका वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहेंगे बच्चों, जिन्हें हम एमसीक्यूज टाइप के क्वेश्चंस कहते हैं, तो ये एमसीक्यूज टाइप के आपके प्रश्न आएंगे, वो आएंगे टोटल 12 प्रश्न। ठीक है, यहाँ पे प्रश्नों की संख्या है, कुल 12 प्रश्न पूछे जाएंगे, एमसीक्यूज टाइप के रहेंगे। ठीक है, और प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का रहेगा, तो ये प्रश्न जो नंबर रहेंगे वो हमारे 12 नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। इसके बाद रिक्त स्थान वाले प्रश्न आएंगे, तो ये रिक्त स्थान वाले 6 प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें भी प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का रहेगा, तो ये भी आपके हो गए 6 नंबर। फिर यहाँ पे अति लघुत्तरात्मक प्रश्न जो आएंगे ये आएंगे 12 प्रश्न। अति लघुत्तरात्मक प्रश्न भी 12 पूछे जाएंगे और ये प्रत्येक प्रश्न जो है वो एक नंबर का रहेगा, इसलिए इनके भी जो अंक भार है वो हो गया 12 नंबर। किस किस टॉपिक से आएंगे वो हम नेक्स्ट पेज पे समझेंगे, पर अभी आप ये समझिए कि 12 ऑब्जेक्टिव, 6 रिक्त स्थान, 12 अति लघुत्तरात्मक और 12 ही लघुत्तरात्मक प्रश्न पूछे जाएंगे। ध्यान रखना, लघुत्तरात्मक भी कितने पूछे जाएंगे, 12 प्रश्न पूछे जाएंगे। लघुत्तरात्मक प्रश्न प्रत्येक रहेगा 2 नंबर का, और इस तरीके से इनका जो अंक भार है ये है टोटल 24 नंबर। तो ये तो हो गई प्रश्नों की स्थिति। अब हम समझेंगे नेक्स्ट जो अगले पेज पे जाएंगे, यहां पे देख, आ, अभी देखो दीर्घ उत्तरीय और निबंधात्मक प्रश्न भी रहेंगे, थोड़ा सा इसे समझिए, इसका थोड़ा सा पैटर्न भिन्न रहेगा। अगर हम बात करें दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों की, तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में एक तो आपको रहेंगे 2 प्रश्न, प्रत्येक प्रश्न 3 नंबर का रहेगा, 2 प्रश्न एक आएंगे, 3-3 नंबर के 2 प्रश्न पूछे जाएंगे, तो इनका तो हो गया 6 नंबर, और एक प्रश्न 4 नंबर का आएगा। मतलब जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आएंगे टोटल 3 प्रश्न रहेंगे, इसमें से 2 प्रश्न तो 3-3 नंबर के रहेंगे और एक प्रश्न रहेगा 4 नंबर का। तो इस तरीके से 6 और 4 ये आएंगे हमारे 10 नंबर के प्रश्न आएंगे दीर्घ उत्तरीय।
इसके बाद अब यहाँ पे है निबंधात्मक प्रश्न। निबंधात्मक भी समझिएगा, तीन प्रश्न रहेंगे, दो प्रश्न आएंगे वो तो आएंगे पांच पांच नंबर के, तो इनका तो अंक पार हो गया दस नंबर, और एक आएगा छह नंबर का, और ये जो छह नंबर का प्रश्न होगा वो होगा निबंध। ठीक है, ये जो निबंध होगा आपका, ये निबंध रहेगा छह नंबर का एक प्रश्न। तो ये छह हो गए, तो इस तरीके से इनका अंक भार हो गया सोलह। तो अब प्रश्नों की संख्या हो गई अड़तालीस, अड़तालीस प्रश्न कुल रहेंगे और इनका अंक भार है वो है अस्सी नंबर, मतलब पेपर आएगा वो अस्सी नंबर का आएगा। तो ये तो हमने समझा है प्रश्नों की स्थिति कि किस किस टाइप के कितने कितने प्रश्न पूछे जाएंगे और प्रत्येक प्रश्न कितने नंबर का होगा। अब यहां पे हम समझेंगे बच्चों आगे जो है कि अपठित बोध में से किसने कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, निबंध जो रचनात्मक लेखन है हमारा, अभिव्यक्ति और माध्यम से कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, काव्यांग परिचय में से कितने नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे, थोड़ा सा इसको भी समझते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। तो जो अपठित बोध होगा, अपठित बोध में बच्चों आपको एक तो मिलेगा, एक तो मिलेगा आपको गद्यांश, ठीक है, एक होगा आपका गद्यांश, ये है होगा आपका छह नंबर का, प्लस एक होगा पद्यांश, और ये भी होगा आपका छह नंबर का, ये भी होगा अपना छह नंबर का। तो इस तरीके से हमारा ये हो गया बारह नंबर का, तो अपठित हो गया अपना। फिर आएगा निबंध लेखन, मतलब जो रचनात्मक लेखन का अपना जो टॉपिक है उसमें से छह नंबर का आपको एक निबंध लेखन आएगा। यहाँ पे आपको अलग-अलग विषय दिए होंगे, टॉपिक्स मिलेंगे, उन विषयों में से किसी एक पर, है ना, किसी एक पर आपको एक निबंध लिखना है, ठीक है, छह नंबर का। फिर है अभिव्यक्ति और माध्यम जो है, इसमें से दस नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। अभिव्यक्ति और माध्यम को दस नंबर है तो बहुत ज्यादा मार्किंग है, ध्यान से थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा। और मैं ये बता दूं कि जो कंप्लीट यहाँ पे जो कुछ भी मैं बता रहा हूँ ना, ये सारा अपन यहाँ पे हम पढ़ाते हैं, आपको हर चीज पढ़ाएंगे। अपठित बोध क्या, बहुत बहुत सारे अपन क्वेश्चंस करेंगे, अभ्यास करेंगे। और निबंध लेखन के भी मैं बहुत सारे टॉपिक है हमारे पास, तकरीबन पचास टॉपिक हमने तैयार किए हैं, उसमें से आपको निबंध मिलेगा। बेस्ट से बेस्ट हमने निबंध लिखा है। निबंध लिखने की कुछ टेक्निक्स होती है, वो सारी चीजें हम उसमें देखेंगे, ठीक है। अभिव्यक्ति और माध्यम के हमने प्रश्नों की संख्या, परीक्षा में आने वाले प्रश्नों की संख्या पिछले वर्षों में हमने जो करे थे ना क्वेश्चन आपको बच्चों को उसी में से मिल गए थे, तो ये सारा आपको कंप्लीट करा देंगे। काव्यांग परिचय, किताब के जो क्वेश्चन आंसर्स हैं, एमसीक्यूज टाइप के, वस्तुनिष्ठ, लघुत्तरात्मक, अति लघुत्तरात्मक, सभी टाइप के प्रश्न करेंगे। तो अब यहाँ पे देखो जो काव्यांग परिचय है ये आठ नंबर का है, जिसमें अपने जो एक तो काव्य दोष और काव्य जो गुण है, है ना, काव्य गुण और काव्य दोष, ये आपके इसमें से आएंगे, काव्य गुण और काव्य दोष। उसके बाद अपना छंद वाला टॉपिक रहेगा इसमें, और फिर इसमें रहेगा अलंकार वाला। तो ये जो है ना, ये तीनों मिलकर के अपना रहेगा आठ नंबर का अलंकार।
तो ये सारी चीजें हम क्लियरली डिटेल में पढ़ेंगे। फिर अंतरा भाग दो जो है ये बत्तीस नंबर की है और अंतराल जो है ये बारह नंबर का है। अब ये इस प्रकार हो गए अपने अस्सी नंबर। नेक्स्ट पेज पे चलते देखो और डिटेल में थोड़ा सा समझिए कि किस टॉपिक से किस किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं बच्चों कि जो कंप्लीट अपना हिंदी साहित्य का जो सिलेबस है, ये हिंदी साहित्य का जो भी हमने सिलेबस यहाँ पे देखा है बच्चों, हिंदी लिटरेचर की अगर बात करें तो ये कंप्लीट कोर्स हमारे कंप्लीट कोर्स हमारे ऐप में अवेलेबल है। हमारे ऐप का नाम है बच्चों Education Rise, है ना, Education Rise नाम से हमारा ऐप है और इस ऐप में हमने कंप्लीट कोर्सेज अवेलेबल कराए हैं सभी सब्जेक्ट्स के, हिंदी कंपलसरी, हिंदी साहित्य, English compulsory, political science, geography, history, ये सारे के सारे कोर्सेज आपको इस ऐप में मिल जाएंगे। और प्रत्येक कोर्स में चैप्टर वाइज आपको कंप्लीट नोट्स मिलेंगे पीडीएफ के रूप में, पीडीएफ के रूप में वहां पे आपको नोट्स मिलेंगे, साथ ही साथ वहां पे आपको वीडियोस मिलेंगे। वीडियोस के अलावा बच्चों वहां पे आपको ऑनलाइन टेस्ट मिलेंगे, है ना, ऑनलाइन टेस्ट। और ये ऑनलाइन टेस्ट दे करके आप जब सबमिट करोगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा और वहां पे आपको बताया जाएगा कि आपकी कौन सी रैंक है, आप किस रैंक पर जो है वो वहां पे जो है वो आपका आप रैंक प्राप्त कर रहे हैं। इससे क्या होता है, आपको पता चल जाएगा आप की तैयारी कैसी है, बाकी बच्चों की तैयारी कैसी है, आपसे बाकी बच्चे कितने आगे हैं। तो ये ऑनलाइन टेस्ट आप दे सकते हैं और इस टेस्ट को एक बार देने के बाद आप चाहो तो दोबारा भी दे सकते हो, अपनी जो परफॉर्मेंस है उसको अगर इंप्रूव करना चाहते हो तो इस टेस्ट को आप दोबारा दे सकते हो। ऐसे बहुत सारे टेस्ट प्रत्येक चैप्टर में आपको मिलेंगे। और हमने क्या करेंगे, अभी थोड़े दिन के बाद में हम ये जो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज है इसकी पूरी एक अलग से टेस्ट सीरीज बनाएंगे कोर्स के अलावा, तो वो भी आपके लिए बहुत ही लाभप्रद रहेगी। इसके बाद में ये जो रहेगा इसमें एमसीक्यूज टाइप के क्वेश्चंस रहेंगे, क्योंकि बच्चों एमसीक्यूज का वेटेज बढ़ रहा है। सभी मैं सब्जेक्ट की बात कर रहा हूं, ना केवल हिंदी साहित्य बल्कि बाकी सारे सब्जेक्ट्स, ठीक है। बहुत सारी चीजें क्वेश्चन आंसर भी मिलेंगे। और हमने एक चीज और बता दूं कि हमने रिवीजन शुरू कर दिया है, सब्जेक्ट वाइज हमने रिवीजन शुरू कर दिया है। हमने अभी फिलहाल हम ज्योग्राफी का रिवीजन कर रहे हैं, तो अगर आपका सब्जेक्ट है ज्योग्राफी तो आप हमारे साथ जुड़िएगा। एवरी डे मॉर्निंग में आपको इसकी क्लास मिलती है और शाम को हम करते हैं इसकी लाइव क्लास। तो लाइव क्लास में हम क्या करते हैं कि इसके जो चैप्टर वाइज जो एमसीक्यूज जो होते हैं वो उसका लाइव टेस्ट होता है हमारा, है ना। एमसीक्यूज का लाइव टेस्ट जो है वो इवनिंग वाली क्लास में होता है। इसी के साथ साथ हिंदी कंपलसरी की भी हमारी हिंदी कंपलसरी की भी हमारी लाइव अभी जो है वो कम रिवीजन कोर्स चल रहा है हिंदी कंपलसरी का। तो आप लोग जो है ना, अब देखो टाइम खराब नहीं करना है, क्योंकि अब समय नहीं बचा इतना कि आप खराब करो। फरवरी में एग्जाम हो जाएंगे शुरू, और अभी आपने अगर टाइम थोड़ा सा भी खराब कर दिया कि भाई दो चार दिन बाद हम शुरू करते हैं, दस दिन बाद शुरू करते हैं, तो बाकी जो बच्चे लगातार पढ़ रहे हैं ना वो आगे बढ़ जाएंगे। इसलिए कंटिन्यूटी रखिएगा, बिल्कुल बीच में गैप आपको नहीं रखना है, आप लगातार पढ़ते रहिएगा।
बाकी जो हमारे सब्जेक्ट हैं उनका बहुत ही जल्दी हम रिवीजन कोर्स आपके लिए ला रहे हैं, तो आप लोग निश्चित रूप से पढ़िए। ये सब कुछ आपको यहाँ पे निःशुल्क हो रहा है और जो हमारा ऐप है ना उसमें हमने मिनिमम चार्ज पर आपको कंप्लीट कोर्स अवेलेबल करवा रहे हैं। हमारे प्रत्येक कोर्स की जो फीस है बच्चों ओनली निन्यानवे रुपये, आपको कहीं पर नहीं मिलेगा। केवल निन्यानवे रुपये में आपको पूरे यूट्यूब पे आप देख लेना, कहीं पर आपको इतना सस्ता कोर्स नहीं मिलेगा जिसमें हम कंप्लीट कोर्स आपको पूरे आपके एग्जाम तक वैलिडिटी के साथ में अवेलेबल करा रहे हैं। इसके अलावा हमने 10-10 मॉडल पेपर्स जो है वो बनाए हैं, तो ये 10-10 मॉडल पेपर्स मात्र 29 रुपीस में बच्चों हम आपको पूरे 10 मॉडल पेपर्स अवेलेबल करा रहे हैं, मार्केट रेट से बहुत मिनिमम चार्ज पर। आपने मार्केट में हंड्रेड हंड्रेड रुपीज लेते हैं, हम ओनली उनतीस रुपए में, उनतीस रुपए में आपको पूरे 10 मॉडल पेपर्स अवेलेबल कराएंगे। इसके अलावा हमारे बहुत सारी चीजें आप ऐप में जाइएगा, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर मैं अपना नंबर आप नोट कर लीजिए, हमारा ये नंबर है, इस नंबर पर आप हमें मैसेज करेंगे nine zero seven nine six double two nine eight nine. इस नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो हमारी जितनी भी लिंक्स हैं वो सारी लिंक आपको बच्चों मिल जाएगी। तो अभी देखो एक बार फिर से हम पैटर्न समझते हैं, इस पैटर्न को हम ब्लूप्रिंट को समझते हैं कि किस टॉपिक से कितने कितने टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अगर हम अपठित बोध की बात करें, अपठित बोध जिसमें गद्यांश और पद्यांश आएगा, तो इसमें से 12 प्रश्न पूछे जाएंगे, वो सारे के सारे प्रश्न होंगे अति लघुत्तरात्मक, ठीक है। ये सभी अति लघुत्तरात्मक प्रश्न होंगे। अपठित बोध से न तो कोई एमसीक्यूज रहेगा, न दीर्घ उत्तरीय रहेगा, न रिक्त स्थान रहेगा, कुछ भी नहीं रहेगा। इसके बाद आता है रचनात्मक लेखन, तो इसमें एक निबंध आएगा, 6 नंबर का निबंध पूछा जाएगा, तो इसमें से एक निबंधात्मक प्रश्न पूछा जाएगा आपको 6 नंबर का। तो ये रहेगा प्रश्नों की संख्या यहाँ पे, ये 12 प्रश्न रहेंगे अपठित बोध से, 6 प्रश्न गद्यांश से, 6 प्रश्न पद्यांश से, एक प्रश्न रहेगा निबंध लेखन का 6 नंबर का। फिर आता है अपना अभिव्यक्ति और माध्यम, तो अभिव्यक्ति और माध्यम में से देखो 4 तो रहेंगे अपने एमसीक्यूज टाइप के। बच्चों लाइट की वजह से कुछ डिस्टर्बेंस हो रहा है, अगर लाइट कट जाती है तो अपन, अगर लाइट कट जाती है वो बंद कर, लाइट तो है, तो बच्चों देखो इसके मैं आपको जल्दी से बता देता हूं। अभिव्यक्ति और माध्यम से 4 एमसीक्यूज, 3 लघुत्तरात्मक रहेंगे, टोटल 7 प्रश्न। काव्यांश में से 6 रिक्त स्थान रहेंगे, 1 लघुत्तरात्मक रहेगा। अंतरा में से 4 एमसीक्यूज रहेंगे, 6 लघुत्तरात्मक रहेंगे, 1 दीर्घ उत्तरीय रहेगा और 2 निबंधात्मक रहेंगे। और अंतराल में से 4 एमसीक्यूज रहेंगे, 2 अपना रहेगा लघुत्तरात्मक और 1 रहेगा दीर्घ उत्तरीय। इस तरीके से 48 जो है कुल प्रश्नों की संख्या रहेगी। बच्चों लाइट की वजह से मैं क्लास को बीच में क्लोज कर रहा हूं, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।